दिल्ली सरकार ने दिल्ली की जंता को एक नया तौफा दिया है आपको बता दे स्वास्त मंत्राले के नए आदेशों के मताबिक अगर दिल्ली की सडक पर किसी का भी एक्सिडेंट होता है तो उसका इलाज सिर्फ सरकारी अस्पताल ही नहीं बलकि अब निजी अस्पताल में भी हो सकेगा नए आदेशों के अनुसार हाथसे की जगा से अगर सबसे करीबी अस्पताल निजी है तो इलाज का खर्चा दिल्ली सरकार उठाएगी इस आदेश को प्रभावशाली तरीके से लागू करने के लिए तीन सो चालिस निजी हस्पतालों के साथ समझोता किया गया है इसके साथ साथ गुड सैमरिटन स्कीम को बढ़ावा देते हुए अगर कोई शक्स किसी जखमी इनसान को हस्पताल तक पहुँचाता है तो उसको दो हजार रुपे का इनाम भी मिलेगा इसके लिए दिल्ली सरका के इस कदम की सराना करता है और यह आशा करता है कि अगर कोई किसी घायल हुए शक्स को अस्पताल तक पहुचाता है तो उसके साथ पहले की तरह कोई पुलिसिया तरीके से पूछताज नहीं होगी आज के लिए वस इतना ही देखते रहे है यान न्यूस